आज हम लोग सीखने वाले हैं एक partnership form जो है वो drawing के उपर में interest का calculation कैसे करती है सबसे पहले समझते है drawing means होता क्या है drawing means anything which has been withdrawn by the partners from the partnership form partnership form से partners जो भी कुछ विड्रियू करते हैं उसको हम लोग drawing बोलते हैं यह drawing जो है वो cash के form में भी हो सकती है goods के form में भी हो सकती है और यह फिर किसी asset के form में भी हो सकती है but in generally हम लोग यही देखते हैं कि partners जो drawing कर रहे हैं वो cash के form में होती है देखिए अलग-अलग concept से हम लोग deal करेंगे कि partners जो drawing कर रहे हैं उसके उपर में interest कैसे कैसे calculate करना है different way होते हैं drawing करने के partners जो है वो drawing एक बार में lump sum में भी कर सकते हैं timely business पे थोड़ा-थोड़ा करके भी कर सकते हैं एक fix amount periodically भी कर सकते हैं इन सारे concept के उपर में ये सारे videos रहेंगे आएए देखते हैं एक illustration design किया हुआ है A and B are partners during the year A will due rupees 5000 interest on drawing is 5% पर है न A और B partner है और उसमें A ने drawing किये 5000 पर मन 5000 रुपीज की date नहीं specify किया हुआ है उसके उपर में आपको interest on drawing calculate करना है date specify नहीं किया हुआ है जब भी sum के अंदर में date नहीं specify किया हुआ रहता है तो situation के अंदर में हम लोग क्या करते हैं interest जो calculate करते हैं वो 6 months के लिए करते हैं हम लोग को date नहीं mention है यह 5000 रुपीज हो सकता है कभी उसने 2000 रुपीज वे due किया होगा फिर कभी 1000 फिर और कभी 2000 यह एक बार में हो सकता है lump तब भी 5000 किया हुआ पर अपने को date नहीं पता है तो हम लोग अध्यूम करेंगे कि year के बिलकुल mid में उसने यह drawing की गया तो अगर मान लेते हैं उसका accounting period 1st April 2016 से लेकर के 31st March 2017 तक का है तो यह जो drawing की गई है यह 1st October को की गई है तो इसके उपर में आप लोग को 6 months का interest निकालना पड़ेगा interest कितना होगा 5000 into 5% into 6 by 12 that comes out to be rupees 125 अभी अगर मान लेते हैं इसी सम में आप लोग को during the year नहीं लिखा हुआ रहा था during the year की जगा पे आपको लिखा हुआ रहा था यह जो drawing की गई है it has been done on 1st January 2017 तो अब जो हम लोग interest calculate करेंगे न वो 3 months के लिए होगा because year end होने में अब कितना time बज़ा हुआ है 1st Jan तो Jan 3 months बज़ा हुआ है तो इसके उपर में 3 months का interest का calculation होगा देखते है कितना आता है 62.5 approximately 60 अब आगे चलते है periodical drawing का concept आता है देखिए periodical drawing में क्या होता है एक partner जो है वो drawing करता है periodically एक fix amount का एक fix amount वो draw with review करता रहता है तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं monthly drawing का case monthly drawing के case में क्या होगा एक partner जो है वो every month एक fix amount partnership firm से with review करेगा तो देखिए पहला वाला case जो है वो है monthly drawing का और drawing जो है वो कब की जा रही है beginning of every month हर month के starting में ये drawing की जा रही है तो देखिए इस पर interest कैसे calculate किया जाएगा illustration है ए विद्रीव रूपीज 1,000 पर मत at the beginning of each month interest on drawing at the rate of 5% पर आनम ए वान थाउजन रूपीज विद्रीव कर रहा है और उसके उपर में interest on drawing होगा 5% पर आनम के साब चाहिए तो सबसे पहले हम लोग को ये steps follow करने पड़ेंगे and steps के according हम लोग interest on drawing find out करेंगे सबसे पहले देख लेते हैं उसने total drawing कितनी की होगे इस पूरे year में 1,000 रूपीज पर मन्त है that means year में 12 months होते है तो total drawing कितनी होगे 1,000 into 12 that is 12,000 रूपीज step 2 जो सबसे crucial है इस topic के अंदर में वो बोलता है average period find करो average period कैसे find होगा period remaining after first drawing plus period remaining after last drawing divided by 2 अब ये period remaining after first drawing का मतलब क्या होगया इसका मतलब होगया जिस दिन partner ने first drawing की है वहाँ से लेकर के year end तक देखो कि कितना time बजा होगा है वो होगा आपका period remaining after first drawing और period remaining after last drawing का मतलब मतलब जो last drawing partner ने की है वो drawing करने के बाद में कितना time बजा होगा है year end होने में चलिए देखते हैं इस sum के अंदर में accounting period जो है वो first April 2016 से लेकर के 31st March 2017 तक है तो अब first drawing जो है वो कब की गई होगी बोला हुआ है ना sum के अंदर में beginning of every month that means जो first drawing की गई होगी वो first April 2016 को की गई होगी first April 2016 को ने first drawing की होगी तो अब आप मुझे ये बताइए first April को अगर first drawing की जा रही है तो अब year end होने में कितना time बचा होगा है first April को यानि April month हम लोग को पूरा लेना पड़ेगा May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March पूरे 12 months बचे ये ये end होने में that means period remaining after first drawing कितना हो जाएगा last drawing कब की गई होगी beginning of every month बोला था याद रखिएगा last drawing कब की गई होगी first March को न तो अब first March को drawing करने के बाद में कितना time बच गया है year end होने में period remaining after last drawing one month एक महिना बचा है one month बचा हुआ है 31st March को book close होगी तो period remaining after last drawing कितना हो जाएगा one that means average period कितना हो जाएगा 12 plus 1 by 2 that is 6.5 months step 3 में हम लोग interest on drawing find करते हैं वो होता है total drawing into rate by 100 into average period by 12 तो यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग total drawing कितनी है 12,000 into 5% into average period 6.5 अम लोगो ने find किया 6.5 by 12 that is Rs.325 second illustration की तरफ आते है वही monthly drawing है वही monthly drawing है ए विद्रिव रुपीज 1,000 per month at the mid of every month interest वही 5% per annum है तो अब इस case में क्या हो जाएगा 7 total drawing कितना होगा 12,000 average period find करना है हम लोगो क्यासे find होगा period remaining after first drawing plus period remaining after last drawing that divided by 2 अब देखिए यहां लिखा हुआ है mid of every month यानि अगर उसका books of account जो है वो 1st April 2016 से लेके 31st March 2017 तक का है तो जो first drawing की गई होगी वो कब की गई होगी April month में की गई होगी पर किस दिन mid of every month बोला है न तो April का mid कब होता है 15th April तो 15th April को first drawing की गई होगी अब आप मुझे यह बताईए April में अगर 15th April को अगर drawing की जा रही है तो April month खतम होने के लिए कितना time बचा है half month half month बचा है और अब हम लोग count कर लेते हैं कि पूरा year end होने में कितना time left है April का half month May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March टोटल कितने होगी है यह 11 month पूरे लेने और April का half month that means 11.5 months तो average period कितना हो जाएगा period remaining after first round 11.5 months period remaining after last round कितना होगा last round कद की गई होगी mid of March में अब mid of March में अगर किया जा रहा है तो year end होने में अब कितना time बचा हो है फिर से half month 31st March को book close कर रहे तो half month ही बचा होगा तो इस situation के अंदर में आपका period remaining after last round कितना हो जाएगा 0.5 तो average period कितना हो जाएगा 6 months interest on drawing 12,000 into 5% into 6 by 12 that is rupees 3 next illustration monthly drawing है drawing अब की जा रही है end of every month लिखा हो है कि A with due rupees 1,000 per month at the end of every month interest rate वही 5% per annum दिया हो है total drawing अगें 12,000 हो जाएगा अब average period हम लोग को fine करना है average period fine करने के लिए हम लोग क्या करेंगे देखेंगे period remaining after first drawing कितना होगा और फिर हम लोग देखेंगे period remaining after last drawing कितना आ रहे है अब इस situation के अंदर में आप लोग देखें books of accounts हम लोग जो है वो क्या कर रहे है accounting period अपना फिर से वही first April 2016 से 31st March 2017 लेते है first drawing April month में की गई होगी April month में कितनी date को कौन सी date को की गई होगी end of every month बोला सा न तो 30th April को की गई होगी अब book close होने में time कितना बचा हुआ है April में की गई है तो उसके बाद में April month में तो कुछ भी नहीं बचा उसके बाद कितना time बचा है May complete, June, July and so on ऐसे करके अपने को माज़ तक जाना है तो कितना month होगया 11 month April में तो कुछ नहीं लेना है अपने को April month तो है नहीं तो 11 month में से लेकर के मार्च तक 11 month लेना है तो period remaining after first rowing कितना हो जाएगा 11 month last rowing कब की गई होगी 31st March 2017 को because end of every month बोला था तो अब year end होने में कितना time बचा है कुछ भी नहीं 31st March को ही तो हम लोग को close करते है तो period remaining after last rowing कितना हो जाएगा 0 तो average period कितना हो जाएगा 5.5 months interest on drawing उसके basis पे calculate करें हम लोग interest on drawing equals to 12,000 into 5% into 5.5 by 12 that is rupees 275 तो in short अब हम लोग क्या conclusion निकाल सकते हैं जब beginning of every month में अगर drawing की जा रही है तो situation के अंदर में जो average period है वो 6.5 months का लेना है mid of every month में है तो 6 months लेना है और end of every month में है तो 5.5 months लेना है मतलब हम लोग को करना क्या है हम लोग को करना है यह टोटल ड्रोइं इन्टू रेट बाई 100 इन्टू अब यह average period कैसे निकालते हैं beginning के लिए 6.5, mid के लिए 6 months और end के लिए 5.5 months I hope आप लोग को यहां तक समझ में आया होका अब आगे के वीडियो में हम लोग quarterly drawing के concept को डिस्कस करेंगे प्लूज अब बाशया है करें वीडियो